नमस्कार दोस्तों, आज आपके सामने है Bajaj Platina 110 सीसी में तीन वेरिएंट और नौ कलर ऑप्शंस के साथ आती है बाइक और ये इसका ई एस ड्रम वेरिएंट है। इस वेरिएंट में alloy wheels, LED DRLs, quilted seats और Anti Skid Braking सिस्टम जैसे फीचर्स मिलेंगे। 69,000 की एक्स शोरूम प्राइस है और आगे मैं आपको बताने वाला हूँ इस बाइक के on road price, specifications, mileage, top speed और बाकी सभी फीचर्स के बारे में। E20 फ्लेक्स फ्यूल और OBD-2 features के साथ अवेलेबल है ये बाइक। तो चलिए शुरू करते हैं बाइक के फ्रंट से। फ्रंट में इसमें low high beam, halogen headlamp, ऊपर LED DRLs और साइड में हैलोजन टर्न इंडिकेटर्स मिलेंगे। देखते हैं बाइक के टायर और सस्पेंशन। फ्रंट सस्पेंशन पर रेड और वाइट कलर कॉम्बिनेशन के साथ Anti Skid Braking के स्टिकर मिलेंगे। आगे इसमें 135 मिलीमीटर ट्रेवल के साथ हाइड्रोलिक टेलीस्कोपिक सस्पेंशन, 130 मिलीमीटर के ड्रम ब्रेक और 80 बाई 117 इंच का ट्यूबलेस टायर मिलेगा। मडगार्ड पर साइड में ग्रे कलर डिज़ाइन में ग्राफिक्स, सस्पेंशन पर Comfortec का स्टिकर, फ्यूल टैंक पर प्लेटिना की बैजिंग, E20 का स्टिकर। चलिए देखते हैं बाइक का instrument console. Analogue instrument console मिलेगा जिसमें कि गियर न्यूट्रल इंडिकेटर, बजाज का logo, check engine light, fuel gauge और साइड में एनालॉग स्पीडोमीटर मिलेगा। नॉर्मल स्टील हैंडल बार मिल जाएगा। राइट साइड में हेडलैम्प ऑन ऑफ स्विच और नीचे बाइक को स्टार्ट करने के लिए इलेक्ट्रिक स्टार्ट बटन। दूसरी साइड में हेडलैम्प, लो हाई बीम और टर्न इंडिकेटर स्विच, नीचे हॉर्न बटन, टैंक की प्रोटेक्शन के लिए फ्यूल टैंक पैड, साइड में काउल पर ग्रे कलर के ग्राफिक्स, इंजन पर बजाज का लोगो। फोर स्पीड गियर बॉक्स के साथ आती है बाइक जिसमें कि चारों गियर आगे की तरफ लगते हैं। यहाँ पर पेट्रोल टी दी गई है जिससे कि आप फ्यूल को ऑन ऑफ और रिजर्व में चेंज कर सकते हो। गियर और फुटरेस्ट पेडल। प्लेटिना में साइड और सेंटर दोनों तरह के स्टैंड मिलेंगे। आगे की तरफ लेग गार्ड। बात करें अगर बाइक के इंजन की तो इसमें 115 सीसी का फोर स्ट्रोक के साथ single cylinder air cooled engine मिलेगा जो कि 6.3 किलोवाट की मैक्स पावर और 9.81 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है। पैसेंजर के कंफर्ट के लिए वाइड फुटरेस्ट पेडल दिया गया है। पीछे साइड गार्ड और चेन ड्राइव ट्रांसमिशन। पीछे इसमें 110 मिलीमीटर के SOS नाइट्रोक्स कैनिस्टर सस्पेंशन मिलेंगे। प्लास्टिक चेन कवर मिलेगा। रियर काउल पर 110 Comfortec की बैजिंग।
ग्लोसी ब्लैक फिनिश के साथ ग्रैब हैंडल, सीट पर भी Comfortec की बैजिंग। 807 मिलीमीटर की सीट हाइट और 770 किलोमीटर की राइडिंग रेंज मिल जाएगी। स्टील मफलर गार्ड के साथ ब्लैक कलर में मफलर। देखते हैं रियर टायर प्रोफाइल। पीछे इसमें 80 बाई 100 17 इंच का ट्यूबलेस टायर और 110 मिलीमीटर का ड्रम ब्रेक मिलेगा। देखते हैं rear tail lamp, halogen tail lamp और हेलोजन टर्न इंडिकेटर्स मिलेंगे। नीचे rear reflector, pillion footrest pedal. Bike के फ्रेम को कीचड़ वगैरह से बचाने के लिए कवर दिया गया है। ब्लैक कलर में ब्रेक पैडल, इलेक्ट्रिक और किक स्टार्ट दोनों फंक्शनैलिटी मिलेगी। 70 किलोमीटर पर लीटर का माइलेज और 90 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड क्लेम करती है कंपनी। बजाज का लोगो, 11 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी और 2 लीटर की रिजर्व फ्यूल कैपेसिटी मिलेगी। बात करें अगर बाइक के डायमेंशंस की तो इसमें 2006 मिलीमीटर की लेंथ, 741 मिलीमीटर की विड्थ और 1100 मिलीमीटर की हाइट मिलेगी। साथ ही इसमें 1255 मिलीमीटर का व्हील बेस और 200 मिलीमीटर की ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाएगी। 119 किलोग्राम कर्ब वेट है बाइक का। पाँच साल और पिचहत्तर हज़ार किलोमीटर की मैन्युफैक्चरर वारंटी ऑफर करती है बजाज। और प्लेटिना का जो एच गियर एब्स वाला टॉप मॉडल है उसमें तो सेमी डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल और पाँच गियर जैसे फीचर्स मिल जाते हैं। अगर आपको प्लेटिना के टॉप मॉडल का रिव्यू देखना हो तो आप ऊपर कॉर्नर में दी गई लिंक पर क्लिक कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। कुछ ऐसे डिज़ाइन के साथ एलॉय व्हील्स देखने को मिलेंगे। फ्रंट लुक साइड से कुछ ऐसी दिखती है। बात करें अगर बाइक के ऑन रोड प्राइस की तो करीब 88,500 की ऑन रोड पड़ेगी ये bike.
So thanks for watching the video and don't forget to subscribe and like the channel.